नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा pathlab चैनल। मेरा नाम है मनीष कुमार। तो आज एक नया वीडियो, एक नया सेशन स्टार्ट करते हैं। तो जो लोग नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चैनल पे काफ़ी सारे blood test से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड वीडियोस हैं जो आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ test के बारे में जो इस टाइम कोविड है उसमें जो डॉक्टर आपको एडवाइज़ कर रहे हैं उन टेस्टों के बारे में। जो एक दो उनके पैनल बताऊंगा मैं आपको, और मेनली हम बात करेंगे D Dimer test के बारे में कि D Dimer test जो है आपको कब कराना चाहिए और कौन सी ट्यूब उसके लिए रिक्वायरमेंट है, क्या उसका test कोड है और रिपोर्टिंग टाइम क्या है, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे वीडियो में। तो देखिए क्या है कि डॉक्टर आपको कुछ test अभी जिनको कोविड हुआ है उनको एडवाइज़ कर रहे हैं। जो टेस्टों के मैं नाम बता देता हूँ, जैसे कि D Dimer है, I L six है, एल डी एच है, फेरेटिन है, सी आर पी है। तो ये test मोस्टली डॉक्टर अभी एडवाइज़ कर रहे हैं। आ, कुछ डॉक्टर्स जो है I L six या D Dimer या सी आर पी, बस तीन ही test जो एडवाइज़ कर रहे हैं। सी बी सी भी साथ में करा रहे हैं। तो मैं आपको एक पैनल के बारे में बताऊंगा जिसमें आप ये सारे test जो हैं करा सकते हैं। जो रूटीन के जो कोविड के एक test हैं, जो कोविड के बाद में आप करा, आपको कराने के लिए एडवाइज़ किए जाते हैं, वो सारे test उस पैनल में जो है आते हैं। तो चलिए वीडियो पे चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ D Dimer के बारे में। देखिए D Dimer जो test है ये Blood से होता है। इसमें जो ट्यूब लेनी होती है वो सोडियम साइट्रेट लेनी होती है। Three M L whole blood, उसमें two point seven M L whole blood जो है आता है, उसको सेपरेट करके जो है आपको सेंड करना होता है। और इसका रिपोर्टिंग शेड्यूल अभी देखिए जैसे डेली दिया हुआ है, लेकिन ये अभी जो है डेली नहीं हो पा रहा है क्योंकि इसमें कुछ वर्कलोड जो कोविड का है उसकी वजह से रिपोर्ट्स थोड़ा सा डिले चल रही हैं, यानी कि नेक्स्ट डे इवनिंग तक आपकी रिपोर्ट जो है हो जा रही है। तो जब भी आप कराते हैं, इसमें कोई फास्टिंग की रिक्वायरमेंट है नहीं, प्रेफर्ड है, मैंडेटरी नहीं है, लेकिन आप कोई दिक्कत नहीं है, फास्टिंग ज़रूरी नहीं है इसके लिए, आप कभी भी ये test करा सकते हैं। तो ये test है कराते किस लिए हैं, क्या इसमें देखते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। तो कोगुलेशन फैक्टर देखते हैं कि आ, जैसे कोविड आपको हुआ उसके बाद आपके Blood में जो D Dimer की वैल्यू है वो कितनी आ रही है। अगर वैल्यू ज़्यादा है तो आपको जो है Blood में क्लॉट्स बनने के खतरे हैं, जिससे कि हार्ट प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए ये चेक करने के लिए, और जो D Dimer है वो बार बार टाइम वाइज टाइम आपका जो डॉक्टर है चेक करता रहता है, कराता रहता है कि अब आपने कराया कि और दस दिन बाद जैसे मेडिसिन जो भी चल रही है आपकी उसके बाद कितना है, वैल्यू कम हो रहा है नहीं हो रहा है। ज़्यादा बढ़ता है तो फिर आपको हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है जिससे ब्लॉकेज बन सकते हैं, क्योंकि जो कोविड है उसमें Blood में जो है क्लॉट बन जाते हैं कोविड के बाद, इसलिए D Dimer चेक कराया जा रहा है। तो ये D Dimer के बारे में था। इसका test कोड जो है एच वन थ्री फोर, ये test कोड है, ये लाल पैथ लैब का हमारा test कोड है। इसको आप बता के या D Dimer बोल के भी आप test करा सकते हैं। दूसरा जो मैं आपको पैनल बता रहा हूँ वो पैनल, एक मिनट पैनल बता देता हूँ। ये एक I L six का पैनल है, Covid nineteen SARS CoV two advance panel के नाम से। जो आपका D Dimer का जो प्राइस है वो अभी इसमें शो नहीं कर रहा है, अप्रोक्स बारह सौ के आसपास है। और ये जो पैनल है इसका आप कॉस्ट, मुझे भी इसका आइडिया नहीं है क्योंकि अभी ये मैंने सर्च किया इसमें प्राइस आ नहीं रहा है। तो आप लैब पे जाके या नियर बाई सेंटर पे जाके test कोड बता के और ये जो पैनल है ये करा सकते हैं। इसका जो test कोड है वो आप ध्यान रखें क्योंकि वहाँ पे I L six का पैनल बोलेंगे आप तो काफ़ी पैनल आ जाते हैं जिसमें प्रॉब्लम हो सकती है ढूंढने में भी। तो इसका जो test कोड है वो आप जाके बता दें, Z one zero Z one zero two five. तो इसमें देखिए क्या क्या इंक्लूड हो रहा है। इसके लिए जो सैंपल्स हैं वो इसमें दिए हुए हैं, five M L S S T and two M L plasma lavender top E D T A जो I L six के लिए चाहिए सेपरेट करके भेजना है। उसके बाद आपको कोगुलेशन के लिए भी चाहिए इसमें, और एक सी बी सी के लिए ई डी टी ए अलग से चाहिए। ये सारे सैंपल्स जो है टेक्नीशियन के काम है, वो आपके सैंपल्स जो है ले लेगा। तो इसमें test के ऊपर जो हमारा मेन है test के ऊपर चलते हैं। तो ये पैनल है, इसमें सारे test दिए हुए हैं। देखिए इसमें जो है कोविड पीसीआर भी दिया हुआ है, जो कि आपको ध्यान रखना है कि जहाँ पे कोविड का सैंपल होता है वहाँ पे आप कराएं, जहाँ पे कोविड का सैंपल लेते हैं वहाँ कराएं। और इसमें सीबीसी आ जाएगा आपका, एलएफटी, केएफटी आ जाएगा, एलडीएच आ जाएगा, ट्रोपेन आई आ जाएगा जो हार्ट के लिए कराया जाता है, और एंटी ब्रो पीएनपी जो बीएनपी है वो भी आ जाएगा, D Dimer आ जाएगा, पीटी आ जाएगा, फेरेटिन, सीआरपी, प्रोकैल्सिटोनिन भी आ जाएगा। ये सारे test जो हैं इस पैनल में कवर हो रहे हैं। तो ये जो पैनल है ये आप करा सकते हैं। अभी एक पैनल और मैं आपको बता देता हूँ।
तो इस पैनल में ये सारे test जो हैं कोविड से रिलेटेड हैं, ये सारे test इसमें आ जाएंगे। अब ये पैनल है जिसमें अगर आपको डॉक्टर एडवाइज़ करता है I L six C R P D dimer, सिर्फ ये तीन ही test अगर आपको एडवाइज़ करता है तो आप ये पैनल करा सकते हैं Z one zero two eight, Z one zero two eight जो इसका test कोड है, जो I L six plus panel के नाम से है, इसको आप करा सकते हैं। इसमें आपका I L six C R P D dimer ये तीन test हो जाएंगे। उसके बाद जो हमारा पैनल आता है मिनी पैनल के नाम से, जिसमें सिर्फ I L six और D Dimer है दोनों। देखिए आप अलग-अलग कराएंगे इनको तो ये थोड़ा सा कॉस्ट अलग मिलेगा। I L six तीन हज़ार रुपये का है, D Dimer बारह सौ का है। तो अगर आप पैनल कराते हैं तो उसमें आपको कुछ प्राइस में जो है डिस्काउंट मिलेगा, पैनल थोड़ा सा प्राइस जो है उसका आपको कम मिलेगा। उसके बाद हम बेसिक पैनल पे चलते हैं। तो बेसिक पैनल में बेसिक पैनल में भी कुछ test दिए हुए हैं। सीबीसी है, वो आरटीपीसीआर है, I L six है, L F T K F T, D dimer, P T, ferritin, C R P. ये आप कोविड के साथ बुक नहीं कर सकते, कुछ प्रॉब्लम्स हैं क्योंकि पैनल बना रखे हैं कोविड के साथ अगर बुक करते हैं और Blood का कलेक्शन भी हो जाता है तो बहुत ही बढ़िया है, इसमें आपका कुछ डिस्काउंट भी हो जाएगा। तो ये पैनल्स थे कुछ जो मैंने आपको आज बताए। इसमें आ, अगर आप इंडिविजुअल अलग-अलग कराना चाहते हैं तो आप D Dimer अलग से करा सकते हैं, I L six अलग से करा सकते हैं, सी आर पी अलग से करा सकते हैं। लेकिन जो सबसे बेस्ट पैनल मैंने आपको बता दिया वो I L six D dimer करा सकते हैं आप, ये वाला panel Z one zero two eight जो I L six plus panel है। देखिए आप बुक करेंगे तो वो R T P C R के साथ ये पैनल शायद बुक ना हो, गुड़गांव दिल्ली में तो हो जाएगा, लेकिन कुछ अदर एरियाज़ जो हैं वहाँ पे ये बुक नहीं हो पाएगा क्योंकि कोविड कलेक्शन कहीं पे स्टार्ट है कहीं पे नहीं है। तो हम मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, जब भी आपका एडवाइस किया है आपको कराना है I L six C R P D dimer तो आप ये पैनल करा सकते हैं Z one zero two eight. तो इसमें ये तीनों test कवर हो जाएंगे, इसमें आपको कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा। अलग अलग तो ये आपको थोड़े कॉस्टली पड़ेंगे। तो ये पैनल के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन थी। बाकी अगर आपको कोई और test के रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए इनके रिगार्डिंग तो आप वीडियो में कमेंट कीजिए, हम आपको रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब कल।